नमस्कार दोस्तों मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे आर्मी पबलिक स्कूल या EWS सोसाइटी के द्वारा जो एक्जाम कंड़क्ट कराया जाने वाले हैं इसका एक्जाम हिंदी में होगा या इंगलिस में होगा ये आपके मन में सवाल आ रहे होंगे की एक्जाम को कैसे कंड़क्ट कराया जाएगा तो इसी सवाल का जवाब इस वीडियो में आपको मैं दूंगा तो सबसे पहले मैं कुछ चीजों को explain करना चाहता हूँ देखिए एक्जाम जो है चार से पांच पार्ट इसके महन होंगे एके करके मैं आपको सबसे पहले बता दू एक्जाम में English Passes भी आएगा numerical ability भी आएगी और reasoning जो है ability भी आपसे पूछा जाएगा GKGS में current affairs भी सामील है और आपको जो है computer ability भी यहाँ पे देखने को मिलेगी and child and development या फिर आप pedagogy के जो भी प्रस्म बोलते हो बाल विकास वो भी यहाँ आपसे पूछा जाएगा तो अब सवाल आता है कि इसे हिंदी में पूछा जाएगा या English में पूछा जाएगा इस exam का जो पढ़ने का medium है जो आप पढ़ोगे वो कैसा होगा तो मैं आपको बता दू या जो exam conduct कराया जाएगा ये army society के द्वारा conduct कराया जाता है और army school सारे जो है अभी English में पढ़ाई होती है English माध्यम के द्वारा पढ़ाई होती है लेकिन अगर आपका subject हिंदी है या आपका subject Sanskrit है तो आप यहाँ पे जो है Hindi या आपको जो paper है वो हिंदी में देखने को भी मिलेगा bilingual मिल जाएगा लेकिन other subject वाले जैसे suppose कर लो physics, chemistry, math वाले या फिर PRT के normal subject वाले हैं उनका exam जो होगा वो purely जो है paper English में आपको देखने को मिलेगा तो किसी भी बहकावय में आने की जरुरत नहीं है आपको paper आपका English में होगा, हिंदी में paper नहीं होगा अगर आपको previous year question paper चाहिए army public school की, यहां से मेरी email आडिया आपको दिख रही होगी yourmithunsinig at the rate gmail.com पे mail कर लिजे अगर instagram यूज करते हो तो at the rate i mythunsinig पे आप मुझे follow करके भी paper के लिए inquiry कर सकते हो, आपको previous year question paper भी मिल जाएंगे और एक बात मैं बता दू, यह paid service है, आपको 50 रुपीज provide करने है, आपको सारे question paper यहां पे available करा दिया जाएगा, तो mail कर लिजे yourmithunsinig at the rate gmail.com पे, instagram पे हो तो at the rate i mythunsinig पे आपको follow कर लेना है, तो चलिए फिलाल के लिए इतना ही, you guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing, thanks for watching this video